हे एवरीवन, हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सब लोग? तो यार ये वीडियो मैं उन बच्चों के लिए बना रहा हूं जो बच्चे ड्रॉप ले रहे हैं, और ड्रॉप लेने का कारण ये है कि इस बार उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, नंबर थोड़े कम रह गए। अब ये नंबर कितने भी हो सकते हैं, this can range between 250 marks या फिर 200 मार्क्स या फिर 300 मार्क्स या फिर 350 मार्क्स, हो सकता है 400 आ गए हों या फिर हो सकता है 450 आ गए हों। मैं एक एवरेज नंबर लेके चल रहा हूं कि अगर आपके नंबर 350 के आसपास भी आए हैं और अगर आपको अगले साल सिलेक्शन लेना है तो 600 के ऊपर तो कम से कम चाहिए ही होगा। ये एकदम मिनिमम है, मिनिमम वो नंबर है जिससे आपका गारंटी हो जाए कि आपको एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज इंडिया में मिल सकता है। तो आप बोलेंगे 600 से ऊपर, वैसे तो सेफ स्कोर 620 के ऊपर होगा, लेकिन फिर भी हम लोग चलो मिनिमम लेके चलते हैं कि आज आपका अगर 350 नंबर आ रहा है, 350 नंबर आ रहे हैं, और अगर आपको 600 प्लस चाहिए तो एक साल में ऐसा क्या करना पड़ेगा? एक साल भी नहीं है, इस सेशन में आपके पास मैक्सिमम 8 से 9 महीने बचे हुए हैं। रिवीजन अलग से करना पड़ेगा आपको, उसके बाद मैं कह रहा हूं कि 7 से 8 महीने आपके पास तैयारी करने के लिए, बाकी तो आपको रिवीजन भी करना पड़ेगा। तो टाइम बहुत कम है, इस कम से कम टाइम में कैसे आप बेहतर तैयारी करके बेटा इतने नंबर से 600 प्लस तक पहुंच सकते हो, इसके बारे में डिस्कशन आज होने वाला है। ठीक है, पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने बहुत सारे बच्चों को मेंटर किया है, बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया है, और मेरे पास एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स हैं जहां पे 300, 350 से उठ के 620, 630 नंबर तक बच्चे गए हैं। उनके एक्सपीरियंस से मैं आपके साथ बताऊंगा कि क्या उन्होंने ऐसा किया था, क्या उन्होंने ऐसा फॉलो किया था कि उनके नंबर इतने ज्यादा बढ़ गए और उनको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल गया। तो आप में से बहुत सारे बच्चे अभी इस वीडियो को देख रहे होंगे जो सेम सिनेरियो में होंगे, जो चाहते होंगे कि यार 600, 620 नंबर मेरा भी आ जाए और मेरे को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अगले बार मिल जाए, इंश्योर हो जाए। क्या करना चाहिए इसके लिए? सबसे पहला पॉइंट ये है बेटा, कई बार आपको ऐसा लगने लग जाता है कि यार मेरे 300 नंबर तो आ ही गए हैं ना, अब मेरे को आगे 300 नंबर की ही तो तैयारी करनी है, उतने की तैयारी कर लूंगा और मेरी तैयारी बढ़िया हो जाएगी। ये गलत थॉट प्रोसेस है। आपको पूरे नंबरों की तैयारी करनी है, आपको जीरो से स्टार्ट करना है। सबसे पहले आप ये बात ध्यान में रखिएगा। ठीक है, मैं मानता हूं आपके आज 300 नंबर आ गए हैं, लेकिन कोई टॉपिक हो सकता है आपने पढ़ा हो, उससे क्वेश्चन आया हो ना आया हो, क्या पता वो टॉपिक आपको डीप में आता है कि नहीं आता है, क्या पता इस बार उस टॉपिक से एक अच्छा क्वेश्चन आ जाए और आपने वो टॉपिक सिर्फ इसलिए नहीं पढ़ा क्योंकि पहले का पढ़ा हुआ था, तो रिवाइज करने की जरूरत नहीं थी, अच्छे से पढ़ने की जरूरत नहीं थी, जीरो से उस टॉपिक को नहीं किया, तो बेटा ये आपके लिए बहुत डेडली हो सकता है। तो आपके भले ही आज 300 नंबर आ रहे हों, चाहे 400 नंबर आ रहे हों, चाहे जितने भी नंबर आ रहे हों, अगली बार अगर आपको सिलेक्शन चाहिए ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम जीरो, ताकि आप बेसिक से हर एक टॉपिक बहुत अच्छे से कवर कर पाएं।
ताकि वहां से अगर क्वेश्चन थोड़ा टफ भी आ जाए, अगर घुमा के भी आ जाए, तो भी आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओ। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स, कई बच्चे जब ड्रॉप ले लेते हैं तो सोचते हैं कि यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स क्यों ही पढ़ के जाएं, इतना आसान सा तो टॉपिक है, मेरे 300 नंबर तो ऑलरेडी आ ही चुके हैं, 400 नंबर तो ऑलरेडी आ ही चुके हैं, ये चैप्टर तो मेरा पढ़ा हुआ है ही, इसको मैं बाद में रिवाइज कर लूंगा और हो जाएगा, बेसिक से पढ़ने की क्या जरूरत है। लेकिन यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स से हर साल 3 क्वेश्चन आ जाते हैं। आराम से आप देखोगे 2 से 3 सवाल आपको आ जाएंगे, कभी सिग्निफिकेंट फिगर दिख जाएगा, डायमेंशन दिख जाएगा। सिंपल से सवाल होते हैं, लेकिन लैक ऑफ रिवीजन की वजह से गलत हो जाता है। जैसे इस बार जो क्वेश्चन आया था एरिया निकालने का, उसमें बस एक रूल लगाना था कि मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर डालना है। अब वो रूल जिस बच्चे को याद था उसका आंसर तुरंत आ गया था 14, जिसको नहीं याद था वो मल्टीप्लाई करे जा रहा था। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम जीरो। हमेशा ये मान के चलिए कि ठीक है नंबर आए हैं, जितने भी आए हैं उसको एक बार असाइड रखते हुए एकदम जीरो से, एकदम बेसिक से आपको तैयारी आपकी स्टार्ट करनी चाहिए। ठीक है, कोई भी टॉपिक उठाया, ढंग से पढ़ा, टीचर के नोट्स पढ़े बहुत बढ़िया से, अगर कोई बुक पढ़ने को बोला गया है बुक पढ़ लिया। फिजिक्स में तो बस आप टीचर का अगर नोट्स ही फॉलो कर लेंगे तो आपकी तैयारी बहुत बढ़िया हो जाएगी, उसके बाद कुछ पढ़ने की जरूरत पड़ती नहीं है आपको। ठीक है, तो आपकी बेसिक से बढ़िया तैयारी हो गई। सेकेंड स्टेप होगा बेटा, अब आप प्रैक्टिस करिए वंस यू आर रेडी। एक ड्रॉपर बच्चा बहुत जल्दी प्रैक्टिस में कूद जाता है क्योंकि उसके ऊपर प्रेशर होता है कि मैं ड्रॉप, मैं, मैं ड्रॉप ले चुका हूं तो मुझसे एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा हैं कि मुझे चीज़ें ऑलरेडी आती होंगी, तो मैं सीधा जाऊंगा, सीधा क्वेश्चंस लगाने लग जाऊंगा, ये भी कर जाऊंगा, वो भी कर जाऊंगा, ये एक्सरसाइज निपटा दूंगा, ये मॉड्यूल ख़त्म कर दूंगा, ये वाली बुक आज मैं ख़त्म कर दूंगा। लेकिन दिक्कत ये होती है कि अगर कहीं भी बेसिक कंसेप्ट हिला हुआ है तो भले ही तुम ड्रॉप लेके पढ़ रहे हो या फिर तुम पहली बार पढ़ रहे हो, क्वेश्चंस तुमसे बनने वाले नहीं है, हिलने वाले नहीं है, और वहां से टूटेगा कॉन्फिडेंस। तो इसीलिए मैंने यहां पे लिखा है प्रैक्टिस तब करिए वंस यू आर रेडी। इस you know pressure में मत रहिए, इस फियर में मत रहिए कि मैं ड्रॉपर हूं तो मेरे को बहुत अच्छे से तैयारी करनी है तो मैं बिना ज़्यादा पढ़ाई करे सीधा प्रैक्टिस में कूद जाऊंगा। ये बहुत बड़ी गलती करते हैं जो ड्रॉपर बच्चे करते हैं, बस ये मानते हुए कि मेरे को सब आता है मैं जाके सीधा प्रैक्टिस करूंगा। ऐसा मत करिए, आप बढ़िया से बेसिक को क्लियर करिए, क्योंकि अगर बेसिक्स आपके क्लियर होंगे तो प्रैक्टिस करने में आपको ज़्यादा मज़ा भी आएगा, कम गलतियां होंगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अदरवाइज उल्टा हो जाएगा सारा गेम, कॉन्फिडेंस तोड़ बैठोगे और फिर कुछ बचेगा नहीं बेटा, है ना। इसीलिए बहुत बढ़िया से एक बार तैयार हो जाइए। किसी भी चैप्टर को आप उठाते हैं, मान लीजिए आप सर्कुलर मोशन उठाते हैं, एक एक कंसेप्ट बारीकी से आपको आना चाहिए।
एक एक जो स्टैंडर्ड क्वेश्चन क्लास में कराया गया है वो आपसे सॉल्व होना चाहिए, उसके बाद आप फिर प्रैक्टिस में जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिस कहां से करेंगे वो बिल्कुल आप पे डिपेंड करता है। आप चाहें तो कोई बुक प्रेफर कर सकते हैं, है ना, जैसे कि M T G N C E R T at finger tips is a good book for practice. आजकल जिस टाइप का पेपर आ रहा है आपकी बहुत अच्छी तैयारी यहाँ से हो जाएगी। या फिर आपके पास कोई कोचिंग का मॉड्यूल होगा, या फिर आपके पास कोई डीपीपी होगी, जो भी है उसमें मैं कमेंट नहीं कर रहा, आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हो, जो आपके मन में आए वो आप सॉल्व कर सकते हो। अगर मेरे स्टूडेंट हो तो आपको डीपीपी भी मिलेगी, वो भी आप सॉल्व कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। लेकिन पॉइंट ये है कि प्रैक्टिस तब करिए वंस you are ready. और वंस रेडी कैसे पता चलेगा? जिस टीचर को आप फॉलो कर रहे हैं उनके नोट्स आपने कंप्लीट पढ़ लिए हैं, बहुत अच्छे से आपने नोट्स कवर कर लिए हैं, और साथ ही साथ जो नोट्स में क्वेश्चन कराए गए हैं क्लास के अंदर, उनको हम स्टैंडर्ड क्वेश्चंस बोलते हैं बेटा, वो सारे स्टैंडर्ड क्वेश्चंस आपसे बन रहे हैं, सारे स्टैंडर्ड क्वेश्चंस आपको चमक गए हैं कि ऐसे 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 सॉल्व होता है और सारी थ्योरी आपकी कंप्लीट है। Then you can go and you can start with practice, ठीक है। तीसरा पॉइंट है बेटा टेस्ट और एनालिसिस। देखो यार, आपने क्या पढ़ाई करी, कैसे पढ़ाई करी, सही था नहीं था, कितने नंबर आएंगे, ये सब कौन बताएगा? टेस्ट बताएगा। टेस्ट नहीं दोगे तो एनटीए बताएगा। एनटीए जब सच्चाई बताएगा तो बहुत बुरा लगेगा लास्ट में, मानते हो ना इस बात को। इसीलिए टेस्ट देके पता कर लो कि क्या सच्चाई है, कहाँ कितने पानी में हो। और टेस्ट से ज़्यादा ज़रूरी है उसकी एनालिसिस करना। अगर आप 70% टाइम टेस्ट में दे रहे हैं तो आपको 30% टाइम एनालिसिस में देना पड़ेगा, ठीक है। 70-30 का ऐसे रेशियो रहता है। मैं आपको ऐसे बता देता हूं, अगर आपने 3 घंटे का टेस्ट दिया बेटा तो आपको कम से कम 1.5 घंटा 2 घंटा एनालिसिस में भी लगाना चाहिए, ठीक है। एनालिसिस आप लगाएंगे तो आपको समझ में आएगा क्या गलतियां हो रही हैं, क्या मिस्टेक्स हो रही हैं, कहाँ पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, ये सब आपको समझ में आएगा। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक ड्रॉपर बच्चे के लिए ना डीमोटिवेट होना बहुत आसान होता है, क्योंकि स्कूल भी नहीं होता, सारे ग्रुप्स भी हट जाते हैं, फिर स्कूल नहीं है तो कोई ग्रुप भी नहीं है जनरली, है ना। और फिर कुछ काम भी करने को नहीं है ज़्यादा, सिर्फ घर पे बैठना है, घर पे बैठे बैठे पढ़ाई करनी है, टेस्ट देना है, प्रैक्टिस करनी है, वही सब चलता रहता है, ऑनलाइन क्लास लगानी है, फिर पढ़ाई करनी है। तो ऐसे में आप ना कई बार डिमोटिवेट हो सकते हो। तो अगर हो पाए तो स्टडी ग्रुप्स बनाइए, छोटे छोटे स्टडी ग्रुप्स बनाइए। मैंने देखा है मेरे जो स्टूडेंट जो 300, 350 से 600 तक पहुंचे थे ना, उनके छोटे छोटे स्टडी ग्रुप्स बने हुए थे। वो स्टडी ग्रुप्स में टाइम पास नहीं करते थे, डिसाइड करते थे कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, डाउट्स को डिस्कस करते थे एक दूसरे के, है ना, एक दूसरे को सपोर्ट करते थे। कभी कोई लो फील कर रहा है तो उसको उठा रहे हैं, है ना, मोटिवेट कर रहे हैं दूसरों को। तो ये इससे एक बढ़िया माहौल बना रहता है, क्योंकि ड्रॉप लेने के बाद आपके पास डिस्ट्रैक्शन के हज़ारों ऑप्शंस होते हैं। डिस्ट्रैक्शन के अलावा आपके घर वालों की तरफ से ताने सुनने को मिल जाते हैं, कई बार दोस्तों से आपको ताने सुनने को मिल जाते हैं, रिश्तेदारों से आपको ताने सुनने को मिल जाते हैं, तो आप बहुत जल्दी डिमोटिवेटेड हो जाते हो।
उससे बचने के लिए एक अच्छा सा स्टडी ग्रुप बना के रखिए जहां पे अच्छे सिंसियर बच्चे हैं जो ड्रॉप लेके तैयारी कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से आसानी से आपको ऐसा ग्रुप फॉर्मेशन करने में मिल जाएगा। अगर आप हमारे प्लस के स्टूडेंट हैं तो वहाँ पे हम वैसे भी आपके लिए ग्रुप बनाएंगे, वहाँ पे भी आप बढ़िया डिस्कशन वगैरह आपस में कर सकते हो, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है ना, पांचवा पॉइंट, ऑलवेज टेल योरसेल्फ बेटा कि यू कैन डू इट। मतलब ये पांचवा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी सब टेक्निकल सजेशंस थे कि ये कर लो, वो कर लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, लेकिन यू कैन डू इट, क्योंकि आपको पूरे 9 महीने या 10 महीने जितने भी बचे हुए हैं मोटिवेटेड रहना बहुत जरूरी है। अगर किसी भी दिन आप ये मान के बैठ जाओगे कि मैं नहीं कर सकता तो फिर सच में नहीं कर पाओगे आप। तो स-, हर दिन हर सुबह आईने के सामने जाना है और खुद को याद दिलाना है कि यू कैन डू इट, आप ये कर सकते हो, अपने आप को बताना पड़ेगा बेटा, ठीक है। तभी आप पहुंचेंगे, जितने भी नंबर हैं आज आपके उससे उठ के सीधा 600 तक, ठीक है। तो ये मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। और क्यों नहीं कर सकते यार, जब आपको अच्छे टीचर्स का एक्सेस मिला हुआ है, जब आपको स्टैंडर्ड नोट्स मिल रहे हैं, जब आपको बढ़िया क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए मिल रहा है, जब आपको टीचर्स अपनी तरफ से डीपीपीज दे रहे हैं, हम आपको प्रैक्टिस सेशंस दे रहे हैं, तो फिर क्यों नहीं होगा आखिर आपका सिलेक्शन। डेफिनेटली आपका सिलेक्शन आपके लिए रखा हुआ है, बस मेहनत करनी है और लेके दिखाना है सिलेक्शन, है ना। बच्चों अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए हमारे पास संकल्प बैच का बहुत बढ़िया ऑफरिंग है, ठीक है। संकल्प बैच में बच्चों मैं पढ़ा रहा हूं आपको फिजिक्स, गरिमा मैम आपको पढ़ा रही हैं बायो, और हमारी ये पूरी की पूरी टीम है। संकल्प 2.0 बैच स्टार्ट हो रहा है 29 जुलाई से, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई से। जीजी लाइफ कोड लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। और सब्सक्रिप्शन के बारे में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे दूं जो शायद आप, शायद आपको नहीं पता होगी, वो ये है बेटा कि प्राइस जो हाइक है, बढ़ने वाला है प्राइस सब्सक्रिप्शन का ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई से। ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई के बाद हाइक हो जाएगा प्राइस में। और जो आपका अनलॉक 20 ऑफर है ना, 20% ऑफ, वो भी पॉपुलर डिमांड में ट्वेंटी नाइन्थ तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आप अभी अगर 29 तक सब्सक्रिप्शन लेते हैं आपको 20% का ऑफ मिल जाएगा। यानी कि वही आपका जो 1 ईयर का प्लस सब्सक्रिप्शन है वो थ्री फोर ट्रिपल नाइन में, और जो 1 ईयर का आइकॉनिक है वो फाइव फोर ट्रिपल नाइन में आपको मिल जाएगा बच्चों। ये लेकिन ट्वेंटी नाइन्थ तक ही है। ट्वेंटी नाइन्थ के बाद 20% मिलना भी बंद हो जाएगा और उसके अलावा प्राइस हाइक भी होने वाला है। तो इसीलिए आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है सब्सक्रिप्शन लेने का, सबसे बेस्ट टाइम है बिफोर ट्वेंटी नाइन्थ, ट्वेंटी नाइन्थ eleven fifty nine P M तक आपको सब्सक्रिप्शन ले लेना चाहिए। और संकल्प बैच भी उसी दिन स्टार्ट हो रहा है। संकल्प बैच में मैंने जो आपको पूरा प्लान बताया ना यहाँ पे, इसके हिसाब से ही आपकी तैयारी करवाई जाएगी। बिल्कुल जीरो से पढ़ाया जाएगा आपको। जीरो से पढ़ाने के बाद बेसिक्स वंस आपके क्लियर हो जाएं, आपको तब जाके डीपीपी दी जाएगी और प्रैक्टिस करवाया जाएगा बेटा क्वेश्चंस का। यहाँ पे टेस्ट भी होगी, उसकी एनालिसिस भी करवाई जाएगी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर।
और स्टडी ग्रुप्स भी आपके बन जाएंगे, आपको स्टडी ग्रुप्स बना के दे दिया जाएगा, वहां पे आप डाउट्स पूछ सकते हैं, वहां पे आप आपस में डिस्कस कर सकते हैं बच्चों के साथ। और यस, ये मोटिवेशन तो हमेशा हमारी तरफ से आपके लिए रहेगा ही रहेगा। तो आपकी जो जर्नी है ना, ये साढ़े तीन सौ से लेके छह सौ तक वाली, ये आप बहुत बढ़िया से पूरी कर सकते हैं हमारे साथ संकल्प बैच के अंदर। एक और आपके लिए सरप्राइज है बहुत बड़े, बड़ा, बहुत बड़ा, Unacademy NEET यूजी अश्योर। इसमें क्या है, आपको कोई भी ये गारंटी नहीं देता है कि आपका सिलेक्शन करवाएंगे, है ना। सब बोलते हैं कि गारंटी है कि सिलेक्शन हो जाएगा, गारंटी है कि सिलेक्शन हो जाएगा। अनअकैडमी आपको सिलेक्शन की गारंटी दे रहा है। अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं और अगर आपका गलती से स्कोर में इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई देता है, your NEET UG score does not improve from last attempt, तो आपको एक साल का प्लस सब्सक्रिप्शन फ्री में दिया जाएगा। उसके बाद एक साल का प्लस सब्सक्रिप्शन आपको फ्री में दिया जाएगा। उसके बाद आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं आज, उसी में ये वैलिड है। तो if you take iconic subscription, आपका सिलेक्शन नहीं होता है और आपके नंबर इंप्रूव नहीं होते हैं, तो आपको एक साल का फ्री में प्लस का सब्सक्रिप्शन दिया जाएगा। ये है सिलेक्शन की गारंटी, क्योंकि जब हमें पता है ना कि हम कैसे पढ़ाते हैं, तो फिर हम आपको गारंटी दे सकते हैं कि आपका सिलेक्शन करवा के रहेंगे। और अगर नहीं होता है then you have one year का सब्सक्रिप्शन का एक्सटेंशन, ठीक है। तो NEET यूजी अश्योर कोई गारंटी नहीं देते बेटा, लेकिन हम आपको गारंटी दे रहे हैं सिलेक्शन की, ठीक है। चलिए फिर संकल्प बैच में मिलते हैं और इन टॉपिक्स को, इन स्टेप्स को फॉलो करिए और बहुत बढ़िया सा सिलेक्शन लीजिए बेटा। See you all in the class, till then bye bye, have a nice day.